नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Rana Pratap Roy, आपका दोस्त। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है health and beauty tips by Rana Pratap Roy, यानी कि मैं। दोस्तों आज के वीडियो का टॉपिक है Pregnidoxin plus tablet. Pregnidoxin plus tablet जो कि डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज लिमिटेड का एक प्रोडक्ट है और भारत में हर स्थान पर पाया जाता है। ये एक प्रकार का उल्टी रोकने वाली दवाई है। इसके बारे में मैं पूरी जानकारी आज देने वाला हूँ कि ये कब दी जानी चाहिए, किस प्रकार की उल्टी में ये फ़ायदा करता है, किन को नहीं देना चाहिए, कितना मात्रा में देना चाहिए, क्या क्या साइड इफ़ेक्ट है, इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ज़्यादा खास है, इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। दोस्तों जो प्रेग्निडॉक्सिन टैबलेट है ये एक प्रकार का एंटी एमेटिक टैबलेट है और गर्भावस्था में जो होने वाली उल्टी है उसको रोकने के लिए ये गोली दी जाती है। ये डॉक्टर रेड्डीज़ लेबोरेटरीज लिमिटेड का एक प्रोडक्ट है और इसका जो 30 गोली का एक पत्ता होता है उसका कीमत होता है दो सौ दस रुपये। दोस्तों जब कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो उस समय उनके अंदर बहुत सारे चेंजेस आने लगते हैं। उसमें से एक है उल्टी आना। उल्टी आने की वजह से उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। उल्टी आने की वजह से उनके अंदर बहुत ज़्यादा कमजोरी आने लगती है। उनको मॉर्निंग सिकनेस जैसी बीमारी होने लगती है, जिससे सुबह को उनका उठने का मन नहीं होता है, चक्कर आता है, कुछ खाने पीने का मन नहीं करता है, जी मिचलाता है और जिसकी वजह से उनको बहुत ज़्यादा कमजोरी आने लगती है। तो आ, इस टैबलेट को लेने से वो सब बीमारी दूर हो जाती है। आ, इसके अंदर क्या क्या पाया जाता है, देखिए इसके अंदर जो Doxylamine है वो टेन एम जी में दिया गया है, पायरिडॉक्सिन टेन एम जी और जो Folic Acid है वो टू पॉइंट फाइव एम जी में दिया गया है। Doxylamine एक प्रकार का आ, उल्टी रोकने वाली मेडिसिन है, यानी कि एंटी एमेटिक मेडिसिन है। साथ साथ जो पायरिडॉक्सिन है और Folic Acid है ये एक प्रकार का आ, पोषक तत्व है जो कि हमारे बॉडी के लिए बहुत ही ज़रूरत है। जब महिला को उल्टी होती है तो उल्टी अधिक होने की वजह से जो कमजोरी आती है तो उस कमजोरी को दूर करने के लिए पायरिडॉक्सिन और जो Folic Acid है वो हेल्प करता है। साथ साथ इसको लगातार लेते रहने से जो उल्टी आने की जो प्रवृत्ति है उसमें भी कमी आती है। आमतौर पर देखा गया है जब महिला प्रेग्नेंट होती है तो पहले तिमाही में सबसे ज़्यादा उल्टी आती है, उसके बाद में ये धीरे-धीरे कम होने लगता है। कुछ महिलाओं का तो ऐसा होता है कि उनको ऐसी उल्टी जैसी कोई शिकायत होती नहीं है और कुछ महिलाएं तो ऐसी होती हैं जिनको डिलीवरी तक जो है उल्टी होती रहती है और जिसकी वजह से उनको बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। अब ज़रा बात कर लेते हैं कि ये जो उल्टी है वो होती क्यों है। देखिए रिसर्च के अनुसार जो, जो प्लासेंटा होता है उससे एच सी जी हार्मोन का सिक्रेशन होता रहता है। एच सी जी हार्मोन यानी कि ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन हार्मोन, इसका सिक्रेशन अधिक होने की वजह से ही उल्टी होती है। तो ये आ, सभी को होता है। आ, जैसे जैसे दिन बढ़ते जाते हैं एच सी जी हार्मोन की मात्रा बढ़ने से उल्टी की जो प्रवृत्ति है वो बढ़ती जाती है और एक समय ऐसा आता है कि फिर जो है उल्टी आना आ, कम हो जाता है या आ, रुक जाता है। ये जो उल्टी है ये एक प्रकार की सामान्य घटना है, सबको होता है, लेकिन कई बार और कई कारणों से भी उल्टी आती है, जैसे कि किसी प्रकार की फूड एलर्जी है, पेप्टिक अल्सर है, गैस एसिडिटी है, थायराइड की बीमारी की वजह से भी हो सकता है, गॉल ब्लैडर से संबंधित बीमारी की वजह से भी हो सकता है। एच सी जी हार्मोन के साथ साथ अन्य कई और प्रकार के जो हार्मोन है उसका सिक्रेशन होता है और जिसकी वजह से हिस्टामिन का सिक्रेशन भी होने लगता है और हिस्टामिन का सिक्रेशन ज़्यादा होने की वजह से ही उल्टी आती है। और जो डॉक्सिलामाइन है एक प्रकार का एंटीहिस्टामिन मेडिसिन होने की वजह से हिस्टामिन का जो सिक्रेशन है उसको ब्लॉक कर देता है, जिसकी वजह से उल्टी उबकाई नहीं आती है। अगर इसकी डोज की बात करें तो जब उल्टी होती है तब इसका एक टैबलेट लिया जाता है। अगर उल्टी ज़्यादा हो रही है तो सुबह शाम दोनों टाइम दिया जा सकता है। मान लीजिए सुबह को उल्टी आ, कम है लेकिन रात को उल्टी ज़्यादा होती है तो उस समय सुबह एक टैबलेट और रात में दो टैबलेट देना चाहिए। अगर सुबह शाम दोनों ही टाइम जो है उल्टी आ, बहुत ज़्यादा हो रही है तो उस समय सुबह शाम दोनों टाइम दो दो टैबलेट दे सकते हैं। इसको उल्टी होने पर ही देना चाहिए, लेकिन इसको लगातार एक टैबलेट सुबह शाम दो टाइम देने से भी कोई दिक्कत नहीं होती है, उल्टा फ़ायदा होता है। इसके अंदर मौजूद जो Folic Acid है और जो पायरिडॉक्सिन है वो शिशु के विकास में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है और जो माँ है उनके अंदर भी किसी भी प्रकार की कमजोरी हो वो दूर करता है। शिशु के बाल, नाखून, मस्तिष्क, ब्रेन, सारे चीज़ों का जो है विकास इससे होने लगता है। नए ब्लड सेल्स बनते हैं। माँ के गर्भ में जो पल रहा बेबी है उसका सर्वांगीण विकास होता है। तो पायरिडॉक्सिन टैबलेट को आप लगातार भी दे सकते हो। लगातार देने से किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं है और उल्टा फ़ायदा ही है। अगर इसकी साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इससे नींद सुस्ती रह सकती है, कमजोरी सा लग सकता है, मुंह सूख सकता है, प्यास ज़्यादा लगना और कॉन्स्टिपेशन में दिक्कत हो सकती है। तो Pregnidoxin Plus Tablet जो कि डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज लिमिटेड का एक प्रोडक्ट है, उसके बारे में संक्षेप में जो भी मैंने जानकारी दी है आपको अच्छी लगी होगी और ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा है हमारा वीडियो, हमारी जानकारी, तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना दोस्तों में। और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों इसी कामना के साथ कि आप सभी स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।